हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम NOUN के बारे में जानेंगे। NOUN मतलब नाम। नाम, NOUN is a name of a person, किसी भी इंसान का, ह्यूमन बीइंग का नाम, प्लेस, कोई भी जगह का नाम, अ थिंग, कोई भी वस्तुओं के नाम, कोई एनिमल्स के नाम, उसको क्या बोलते हैं? NOUN। NOUN is a name of a person, a place, a thing, a animal और an idea. Idea that means हमारी फीलिंग्स। आज हम बहुत खुश हैं या आज हम बहुत, अ, सैड हैं, दुखी हैं, ये हमारे मन की फीलिंग्स होती हैं, ये भी NOUN कहलाती हैं। NOUN मतलब किसी का भी नाम। हमारे आसपास जो भी चीज़ें होती हैं उनका कोई ना कोई नाम होता है। हमारे आसपास अपने, आप, अपने सराउंडिंग में देखेंगे, जैसे इसका नाम है, क्या नाम है इसका? पेन। This is eraser. इसका क्या नाम है? Crayons, crayons colour. This is sketch pen. This is a book. इसलिए हमारे आसपास जो भी रहते हैं उनका कोई ना कोई नाम रहता है। जैसे कि हम इस एग्जाम्पल में देखेंगे, राम। राम क्या है? किसी पर्सन का नाम है। मदर, मदर भी हमारी मम्मी, हम मदर, उनका भी नाम है। मम्मी करके बुलाते हैं, आप बच्चे लोग अपनी मम्मी को मम्मी से बुलाते हैं तो वो भी उनका एक नाम है। बॉल, आप बॉल से खेलते होंगे बच्चे लोग, बहुत सारे आपके पास टॉयज़ होंगे, उनके भी अलग-अलग नाम होते हैं। इंडिया, इंडिया हमारी कंट्री है, हमारी कंट्री का नाम इंडिया है तो उसका भी नाम हुआ। टाइगर, टाइगर एनिमल है, एनिमल वो भी नाम है। अब इसको कैसे पहचानेंगे हम लोग? ऑल पीपल हैव नेम्स। जैसे फादर, आपके घर में पापा हैं तो पापा का नाम, पापा का नाम होगा, लेकिन आप क्या बोलते हैं? फादर। गर्ल, पोस्टमैन, डॉक्टर, ये सब कौन है? पर्सन्स हैं, पीपल्स, तो इनको क्या बोलते हैं? अ पर्सन। Then उसके बाद थिंग्स, थिंग्स मतलब वस्तुएं, चीज़ें, टेबल, बैग, पेन, ब्रश, इन सब का नाम है, ये इनका नाम है, आप इनको इसी नाम से बुलाते हैं। All places have names. Place मतलब स्कूल, आप जाते हैं स्कूल, प्लेस है। पार्क, किचन, इंडिया, ये सब प्लेसेस हैं। ऑल एनिमल्स हैव नेम, सभी एनिमल्स का भी कोई ना कोई नाम होता है। डियर, मंकी, लायन और आउल, कैट, काउ, बहुत से एनिमल आपने देखे होंगे, उनके अलग-अलग नाम होते हैं। तो आपको NOUN में क्या-क्या देखना है? A person, a animal, a thing और प्लेस। अभी ये एक एक्सरसाइज है, आप इससे और ज़्यादा समझ में आएगा आपको कि NOUN क्या होता है। जहाँ पर पर्सन हो वहाँ पे आप पी लिखेंगे, जहाँ एनिमल हो वहाँ ए लिखेंगे, थिंग्स के लिए टी लिखेंगे और प्लेस के लिए पी एल लिखेंगे। फर्स्ट, अब यहाँ देखिए ये लिखा है मैंगो। मैंगो क्या है? पर्सन तो नहीं है, एनिमल भी नहीं है, थिंग है। तो थिंग है तो आप क्या लिखेंगे? टी। अंकल, अंकल क्या है? किसी पर्सन का नाम है, तो उसके लिए क्या लिखेंगे आप? पी। कैमल, कैमल कौन है? एनिमल, तो आप लिखेंगे ए।
ट्रेन, ट्रेन क्या है? थिंग, थिंग तो आप क्या लिखेंगे? टी। आउल, आउल कौन है? एनिमल, एनिमल है तो क्या लिखेंगे आप? ए। पार्क, पार्क क्या है? घूमने की जगह, प्लेस है, तो आप क्या लिखेंगे? P L. पोस्टमैन और पर्सन है, इंसान है, तो आप क्या लिखेंगे? Person P. बस क्या है? थिंग है, तो थिंग के लिए आप क्या लिखेंगे? टी। टीचर, टीचर किसी का नाम है, नाम है मतलब वो पर्सन है, तो आप क्या लिखेंगे? पी। स्कूल क्या है? प्लेस, जहाँ आप रोज़ जाते हैं, स्कूल प्लेस, तो पी एल। टाइगर, टाइगर कौन है? एनिमल, तो आप क्या लिखेंगे? A. India place, P. Rahul किसी का नाम है, क्या लिखेंगे आप? Person, P. चेयर थिंग है, थिंग के लिए आप क्या लिखेंगे? टी। दिल्ली, दिल्ली क्या है? प्लेस है, तो क्या लिखेंगे? P L. इंडिया में भी आप पी एल लिखेंगे। देन एक एक्सरसाइज और है जिसमें आपको इन सभी को अलग-अलग आइडेंटिफाई करके अलग-अलग बॉक्स में डालना है। जैसे कि पर्सन, आप देखिए पर्सन फर्स्ट रो में देखिए आप कौन-कौन पर्सन है। अंकल, तो आप पर्सन में लिखेंगे अंकल। सेकेंड रो में देखिए पर्सन कौन है, पोस्टमैन और टीचर, तो पर्सन की रो में लिखेंगे आप पोस्टमैन, टीचर। इस रो में देखिए आप पर्सन कौन है, राहुल, राहुल। देन प्लेसेस, अब प्लेस देखिए आप कौन सा है प्लेस, इस रो में कोई प्लेस नहीं है। सेकंड में देखिए park, then school, India and Delhi. Things, things में देखिए आप mango, train, bus and chair. Animals, animals में कैमल, आउल, टाइगर। इस तरह से आप बहुत सारी एक्सरसाइज हैं जिनके ज़रिए से आप NOUN को और अच्छे से समझ सकते हैं। आप बहुत सारी थिंग, बहुत सारे नेम आप एक साथ लिख लीजिए, फिर उनको अलग-अलग पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग्स के अलग-अलग रो में डालिए, तो आपको और प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इसी से NOUN और समझ में आ जाएगा। Thank you for watching this video.